लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताओं पर मंगलवार यानी 8 अगस को चर्चा हो रही है कॉंग्रेस सांसद गोरो गोगई ने अपने अविश्वास प्रस्ताओं पर 35 मिट इस पिश दी इस दोरान उन्होंने मनीपूर हिंसा से लेकर विदेश नीतितक के मुद्दे पर सरकार को घेरा गोगई ने कहा कि प्रस्ताओं लाने का मकसद पी एम का मौन तोड़ना है बाशपा की तरफ से निशिकान दुबे ने कहा कि सोनिया गांधी का एक ही मकसद थे बेटे को सेट करना और दामांत को भेट करना गोगई ने ये भी कहा कि प्रधान मंत्री को ये स्वीकार करना होगा कि उनकी डबल इंजन सरकार मनीपूर में विफल हो गई इसलिए मनीपूर में एक सो पच्चास से ज़्यादा लोगों की मौत हुई राजी की सीएम जिने बाच्चित का, शान्ती और सद्भाव का महल बनाना चाहिए था उन्होंने पिछले दो-तीन दिनों में भड़काव कदम उठा है जिससे समाज में तनाव पेदा हो गया है इससे पहले सुबह 11 बजे लोकसभा की कारवाई शुरू होते ही 12 बजे तक इस्थाकित कर दी गई पिये मोदी अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा का जवाब 10 अगस को दे सकते हैं विश्वास प्रस्ताव की शुरूआत गोरो गोगई ने जैसे ही की भाशपा सांसदों ने हंगामा शुरू कर दिया कहा सुबह सेकेटरी जनरल ने यहाँ चिठी आई थी की राहूल गांदी जी बोलेंगे हम तो उनके भाशन का इंतजार कर रहे हैं अब गोरो गोगई बोल रहे हैं पाश पीट में आखिर क्या हो गया इसी के साथ बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ धन्यवाद